हेलो फ्रेंड, आपकी अपनी चैनल फन विद फूड में आपका स्वागत है। तो हो जाइए तैयार हमारे साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं स्पेशल recipe जो आपको बेहद ही पसंद आने वाली है। तो प्याज के प्रेमियों के लिए, जिन्हें प्याज बेहद ही पसंद है, तो उनके लिए हम बनाने जा रहे हैं प्याज से स्पेशल recipe. इसके लिए सबसे पहले हम प्याज लेंगे। इसे हमने दोनों तरफ से काट लिया है। अब हम इस तरीके से बीच में चक्कू लगाकर उसके बीच का जो भी भाग है उसे निकाल लेंगे। अब हमें प्याज को छीलना है। प्याज को छीलने के बाद हम इसके चार टुकड़े करेंगे इस प्रकार से। फिर हम उसको बीच से कट कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारी प्याज छील लेंगे और उसके टुकड़े कर लेंगे। हमने एक प्याज के आठ टुकड़े किए हैं, आप चाहें तो चार टुकड़े भी कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई सब्जी नहीं है या आपको सब्जी खाने का मन नहीं कर रहा है तो आप इस तरीके से pyaj ki sabji बना सकते हैं। यह बहुत ही पौष्टिक होती है और खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट होती है। अब हमने दो टमाटर लिए हैं। दो टमाटर लेकर हमने उन्हें अच्छी तरीके से धो लिया है। अब हम इन्हें भी बारीक काट लेंगे। अब हम हरी मिर्च लेंगे। मिर्च के भी हमने एक मिर्च के चार भाग किए हैं, हमने इसे बारीक नहीं काटा है। अदरक के टुकड़े कर लेंगे। टमाटर हमारे कट चुके हैं, हमने बारीक कट करके रखे हैं इन्हें। आप इस तरीके से ही इन्हें काटें। अब हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालना है। करीबन करीबन चार पाँच चम्मच तेल डाला है हमारा। आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं, चाहे तो सरसों का तेल ले सकते हैं। इसे हमने अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें जीरे ऐड करेंगे, सौंफ डालेंगे, लहसुन की कली डालेंगे जो हमने बारीक काट कर रखी थी। गर्मियों के दिनों में तो प्याज बहुत ही फ़ायदा करती है। अदरक के टुकड़े काटे थे वह डाल लेंगे हम। अदरक ऑप्शनल है, अगर आप नहीं खाना चाहते तो मत डालिए। इसमें दो हमने लाल मिर्च डाली है सूखी। अब हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
ताकि हमारी अदरक अच्छी तरीके से सिक सके। आप इसमें अपनी पसंद के और भी मसाले ऐड कर सकते हैं। आप इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। यह सब्ज़ी बहुत ही पौष्टिक होती है और हेल्दी भी होती है। अब हमने हल्दी ऐड करेंगे और इसे भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। प्याज के टुकड़े जो हमने काट कर रखे थे उसे अब हम ऐड कर देंगे। इसे हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से। तो आप कभी से ट्राई कर रहे हैं। यह सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बनाने में जितनी अच्छी है, खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इसे ट्राई ज़रूर करें।
जिसे प्याज पसंद भी नहीं होगी, वह भी इस सब्जी को बहुत ही चाव से खाने वाले हैं।
कभी ऐसा होता है ना घर में कि हमें सब्ज़ी खाने का मन नहीं करता है या हमारे घर में कभी-कभी सब्जियां भी नहीं रहती हैं, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। लाल मिर्च डाल ली थी, इसे भी हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है।
अब हम इसे अच्छी तरीके से पकने देंगे और इसे चलाते रहना है।
आपने कभी इस तरीके की सब्ज़ी खाई है?
बहुत ही हेल्थी सब्जी है और थायराइड के लिए तो यह रामबाण है।
नहीं खाई है तो आप इसे ट्राई ज़रूर करें। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। आप चाहें तो इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड ना करें, ऑप्शनल है पानी डालना। हमने इसमें धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे स्वाद अनुसार। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर कर अब हम इसे ढक कर रख देंगे पकने के लिए। अब हम इसे तीन चार मिनट बाद खोल कर देखेंगे और इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से ताकि यह नीचे से चिपके नहीं। अब हम टमाटर काट कर जो हमने रखे थे उसे ऐड कर देंगे। नमक डालना है स्वाद अनुसार, इसके बिना तो सब ना ही सूना है। नमक के बिना तो सब कुछ सूना सूना लगता है, चाहे आप उसमें जितने भी मसाले ऐड कर लें, पर अगर नमक कम ज़्यादा हो गया तो सारी recipe का कचरा हो जाएगा। अब हम हरी मिर्च डाल देंगे। बारीक जो हरी मिर्च काट कर डाल रखी थी उन्हें डाल देंगे। अब कसूरी मेथी डालेंगे। इसे हमने अच्छी तरीके से हाथ से क्रश कर लिया है, उसे भी ऐड कर देंगे और हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
आप इस तरीके की सब्ज़ी बनाकर देखेंगे तो आप अगर दो रोटी खाते होंगे तो आप चार रोटी खाएँगे। गरम मसाला डाल देंगे। इसे हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब आ रही है हमारी recipe की जान।
अब आप ज़्यादा मत सोचें, अब हम आपको बता ही देते हैं।
मलाई हमारी, हमने इसमें एक कटोरी भरकर मलाई डाली है और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। हमारी सब्ज़ी की जान ही है मलाई।
अगर आपको हमारी यह recipe पसंद आती है तो इसे अपने परिवार और मित्रों के साथ शेयर।
कि हम क्या बना रहे हैं, हम बना रहे हैं malai pyaj ki sabji. बहुत ही अच्छी लगती खाने में। अगर आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो इसमें हमने थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड किया है।
अगर आप ज़्यादा खट्टा नहीं खाते हैं तो अमचूर पाउडर को स्किप कर सकते हैं और टमाटर अकेले ही डाल सकते हैं।
हमने ढककर रख दिया है करीबन करीबन चार पाँच मिनट के लिए। देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छी तरीके से पक चुकी है। इतनी बढ़िया लग रही है देख। इसे रख देंगे ढककर दो मिनट के लिए।
ताकि हमारी प्याज अच्छी तरीके से पक सके।
हमने ढक्कन खोल लिया है और हम इस, इसमें डालेंगे भर भर कर धनिया, जिससे हमारी सब्ज़ी का स्वाद में चार चाँद लग जाएँगे। इसमें आप भर भर कर धनिया ज़रूर डालें, इसका स्वाद चार गुना और बढ़ जाएगा। अब हम इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो तैयार है हमारी सब्ज़ी आपके खाने के लिए। तो तैयार है हमारी pyaj मलाई की सब्जी, जो आपको ही बहुत ही पसंद आने वाली है।
हम खा रहे हैं इसे रुमाली रोटी के साथ। अगर हमारी recipe पसंद आती है तो इसे शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब।